हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आमिर नज़ीर और आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आऊँ कि जिन लोगों के पास से realme c25 और realme c25s और realme के अदर मोबाइल मौजूद हैं तो उनमें आप Developer option कैसे अनेबल कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स आपको realme c25 और c25s के मोबाइल में Developer ऑप्शन अनेबल करने के बारे में बताऊँगा। तो चलते हैं फ्रेंड्स वीडियो की तरफ। तो इस वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप मेरा YouTube channel software tips and tricks को लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपने सेटिंग को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपने स्क्रॉल करके नीचे जाना है। जैसे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको अबाउट फ़ोन का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो अबाउट फ़ोन की लिस्ट आपके पास ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिवाइस नेम और इसके साथ ही एक वर्जन का ऑप्शन मौजूद है। आपने इसके ऊपर वर्जन वाले ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो वर्जन की जो लिस्ट है वो ओपन हो जाएगी। तो फर्स्ट के ऊपर यहाँ पे बुलेट नंबर का एक ऑप्शन मौजूद है, आपने इसके ऊपर फोर टाइम यहाँ पे टैप करना है। जैसे आप फोर टाइम टैप करेंगे तो यहाँ पे एक विंडो ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ पे आपने अपने मोबाइल का स्क्रीन पासवर्ड इंटर करना है, अगर आपने अपने मोबाइल को स्क्रीन पासवर्ड लगाया हुआ है तो। जैसे आप करेंगे तो यहाँ पे you are now developer का नीचे मोड का ऑप्शन आपको ये दे देगा। आने के बाद फ्रेंड यहाँ से आपने बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद आपने स्क्रॉल करके ऊपर जाना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा होगा एडिशनल सेटिंग्स का, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड एडिशनल जो सेटिंग की लिस्ट है वो आपके पास ओपन हो जाएगी। आपने स्क्रॉल करके नीचे जाना, यहाँ पे आप देख सकते हैं accessibility, schedule power on off और सिम कार्ड, इसके नीचे ही Developer ऑप्शन का जो ऑप्शन है वो अनेबल हो चुका है। आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आप Developer ऑप्शन जैसे ही आपके पास लिस्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं जितने भी ऑप्शन है Developer के ये आपके पास आ जाएंगे। यहाँ पे अपनी आप कोई भी सेटिंग को ऑन कर सकते हैं और जो भी आपका वर्क है वह यहाँ पे आप उसे कर सकते हैं। और इसके बाद मैं आपको एक और ऑप्शन के बारे में बता दूंगा। यहाँ पे एक ऑप्शन है यूएसबी डबिंग का। अगर आप इसे अनेबल कर लें तो जब भी आप अपने मोबाइल को किसी लैपटॉप या पीसी के साथ कनेक्ट करते हैं तो वहाँ पे आपकी इंटरनल मोबाइल की या एक्सटर्नल शो नहीं हो रही होती, तो वो उसमें ना आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम होती है ना आपके लैपटॉप में। जस्ट आपने यहाँ पे यूएसबी डबिंग को ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद दोबारा आपने अपने वायर को अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करेंगे तो आपके मोबाइल की जो इंटरनल या एक्सटर्नल वहाँ पे शो हो जाएगी। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने realme c25 और realme c25s के मोबाइल में Developer ऑप्शन ऑन कर सकते हैं। तो कैसी लगी फ्रेंड्स मेरी आज की वीडियो, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।